हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं IDFC first bank के बारे में। एक ऐसी बैंक जिसने पिछले एक साल में बेहतरीन रिटर्न्स बनाकर दिए अपने शेयर होल्डर्स को, लेकिन अब यहाँ पे चीज़ें कुछ अलग होती हुई नज़र आ रही हैं। सीएलएसए ने भी अपनी रिपोर्ट में इस पर्टिकुलर बैंक को कवर किया है। क्या यहाँ पे रेटिंग को अपग्रेड किया है या फिर डाउनग्रेड किया है, टारगेट बढ़ाए हैं या फिर कम किए हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। और क्या ये अभी भी इस टाइम पे एक अच्छा बाइंग कॉल बन जाता है या फिर और कुछ चीज़ें निकल के आती है। साथ के साथ ऐसे स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन भी दिखाने वाले हैं। तो आईडीएफसी में कॉर्पोरेट एक्शन नहीं है, दूसरे स्टॉक्स में है, तो ये चीज़ की क्लैरिटी आप स्टार्टिंग से ही रखना। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। अब आज के दिन अगर हम यहाँ पे देखें तो एक टाइप से एट पार जैसी ही सिचुएशन है। सतहत्तर रुपये पैंसठ पैसे पर इसकी क्लोजिंग देखने को मिली, करीबन point zero six four percent, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखते हो तो बिल्कुल वही सतहत्तर रुपये साठ पे ओपन हुआ था और पैंसठ पे आपको यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिल गई। शेयर हाल फिलहाल में अस्सी रुपये से ऊपर के लेवल पर ट्रेड कर रहा था, अभी हाल फिलहाल में थोड़ा बहुत करेक्शन है, इस वजह से अस्सी रुपये से नीचे ट्रेड कर रहा है। वहीं पिछले एक साल में अगर आप देखते हो तो करीबन डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न्स आपको मिलते हुए नजर आ रहे हैं। वन फिफ्टी परसेंट के रिटर्न जो हैं वो आपको यहाँ पे मिले हैं। एक बारी पूरी रिटर्न प्रोफाइल आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पे समझ पाओगे कि कैसे कैसे जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिली है। यानी कि अगर आप देखोगे तो जैसे कि पिछले वाई टी डी भी बात करें, यानी कि इस साल में अभी तक बत्तीस परसेंट के रिटर्न्स मिल चुके हैं। वहीं एक महीने में सत्रह अठारह परसेंट के रिटर्न्स हैं, तीन महीने में इकतालीस परसेंट, छः महीने में छियालीस परसेंट, एक साल में जैसे कि मैंने आपको बताया डेढ़ सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं, दो साल में पैंतीस परसेंट, तीन साल में वन सेवेंटी थ्री परसेंट और पाँच साल में पिचासी परसेंट के रिटर्न्स आपको यहाँ पे मिलते हुए नजर आ रहे हैं। यानी कि रिटर्न प्रोफाइल अच्छी है, बिल्कुल डिसेंट रिटर्न प्रोफाइल है, उसमें कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आती है। जो थोड़ा बहुत करेक्शन आया है वो पिछले एक हफ्ते में ही आया है, जिस वजह से जो अस्सी रुपये से ऊपर वाला शेयर अभी सेवेंटी सेवन पर ट्रेड कर रहा है। वही अगर हम यहाँ पे बात करते हैं आज के दिन के वॉल्यूम के बारे में तो छः करोड़ का वॉल्यूम है। कल यहाँ पे छः करोड़ का वॉल्यूम था, हफ्ते का एवरेज सात करोड़ है, एक महीने का एवरेज पाँच करोड़ है। यानी कि ओवरऑल अगर आप यहाँ पे देखोगे तो क्या चीज़ें हैं कि वॉल्यूम तो उतना ही है जितना ऑन एन एवरेज इसमें आ रहा है। इवन एक महीने से तो बेटर ही यहाँ पे वॉल्यूम देखने को मिला है, लेकिन कुछ बहुत बड़े मूवमेंट के लिए जो ओवरऑल वॉल्यूम है उसका बढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये आपने आईआरएफसी में भी देखा है, आरबीएनएल में भी देखा है, यस बैंक में भी देखा है और सुजलॉन में भी देखा है। और जैसे ही ट्रेडिंग थोड़ी सी कम होती है, मूवमेंट्स फिर से आपको बेसिक देखने को मिलने लग जाते हैं। एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न पे नज़र डालते हैं, फिर अपडेट्स पर बात करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने अपना स्टेक बढ़ा दिया है, यानी कि जून और दिसंबर 2022 से अपना स्टेक जो है छत्तीस परसेंट से बढ़ाकर चालीस परसेंट कर दिया है, यानी कि करीबन तीन चार परसेंट से अपना स्टेक बढ़ाया। बहुत अच्छी चीज़ होती है किसी भी कंपनी के लिए। प्लेज्ड शेयर ज़ीरो हैं, ये भी एक बेहतरीन बात निकल के आती है। F I Is on an average same लेके चल रहा है, मतलब पिछले क्वार्टर से, लेकिन जून के कंपैरिजन में बहुत अच्छे से परसेंटेज इंक्रीज कर दी है, पंद्रह परसेंट से उन्नीस परसेंट पे अपनी होल्डिंग्स ले आए हैं। अब डी I Is ने थोड़ा सा चेंज जरूर किया है, लेकिन फिर भी अगर हम जून के कंपैरिजन में देखें फिर भी दो परसेंट के आसपास का मूवमेंट है। एम एफ यहाँ पे थोड़े से दिक्कत क्रिएट कर रहे हैं, एम एफ उतना ज़्यादा पॉजिटिव नज़र नहीं आ रहे हैं और उन्होंने अपनी होल्डिंग्स को चार परसेंट से कम करके करीबन पौने तीन परसेंट पर ले आए हैं। ये बात हो गई यहाँ पे ओवरऑल मैंने आपको बता दिया। अब पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट, फिर उसके बाद टारगेट्स। IDFC first bank ने अभी ईसॉप्स जो होते हैं, यानी कि एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान जो होता है, जिसमें अपने एम्प्लॉयज़ को, जो कि लॉयल एम्प्लॉयज़ होती हैं, काफ़ी टाइम से काम कर रहे होते हैं, उनको ईसॉप्स देती है कंपनी, अच्छी कंपनीज। और IDFC first bank ने भी करीबन सत्ताईस लाख से ज़्यादा के शेयर्स अलॉट करे हैं, जिसकी फेस वैल्यू जो है वो करीबन दस रुपये के आसपास रहने वाली है। ठीक है, तो यहाँ पे करीबन सत्ताईस लाख उनतालीस हज़ार सात सौ पचास यानी कि twenty seven lakh thirty nine thousand seven fifty equity shares जो हैं वो इस पर्टिकुलर स्कीम के थ्रू बांटे गए। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ एक एक करके जो टारगेट्स निकल के आए हैं, जो ब्रोकरेज हाउसेस यहाँ पे बता रहे हैं उसके बारे में। सबसे पहले लेटेस्ट है जो है IDFC first bank को कवर किया है आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने। आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने बोला है कि टारगेट price सतहत्तर रुपये बीस पैसे सेल का ऑप्शन है। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूंगा, ये बिल्कुल उन लोगों के लिए है जो शॉर्ट टर्म के लिए बने हुए हैं। ठीक है, तो शॉर्ट टर्म में सेलिंग कर सकते हो, लॉन्ग टर्म में तो कोई दिक्कत नज़र नहीं आती है। तो according to the ICI there is a sell target for the IDFC first bank with a target price of seventy seven rupees. अब बात करते हैं सीएलएसए के बारे में। सीएलएसए ने भी इसको कवर किया है। सीएलएसए ने यहाँ पे जो IDFC first bank का जो रेटिंग है उसको कम कर दिया है, डाउनग्रेड कर दिया है। तो यहाँ से भी एक थोड़ा सा जो पॉजिटिव माहौल बन रहा था वो अब थोड़ा सा नेगेटिव में कन्वर्ट होते हुए नज़र आ रहा है। सीएलएसए ने जो बाइंग की रेटिंग थी उसको कम करके अंडर परफॉर्म, यानी कि एक टाइप से आप बोल सकते हो इसको दे दिया है सेल की रेटिंग। और जिस अकॉर्डिंग छः परसेंट का फॉल हुआ है ना हाल फिलहाल में, उसको कंसिडर करते हुए इस चीज़ को यहाँ पे अपग्रेड करा गया है। अभी भी जो टारगेट price हैं वो 85 तो ज़रूर हैं, पहले कुछ ज़्यादा थे लेकिन उससे अब कम के टारगेट दिए हैं, 85 रुपीज़ के टारगेट हैं। ये उन लोगों के लिए मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ जो लोग बिल्कुल शॉर्ट टर्म के हिसाब से अपनी पोजीशंस बनाते हैं, ये उन लोगों के लिए है। ठीक है, अब डाउनग्रेड के बाद भी अगर आप दीपन मेहता के बारे में बात करो तो इन्होंने बैंक के एफर्ट्स को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रेस किया है और बोला है कि जिस अकॉर्डिंग इन्होंने नेट इंटरेस्ट मार्जिन अपने सेक्टर में best net interest margin provide करा रहे हैं, वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव माहौल बनाता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं IDFC first bank के लिए, जो कि मैंने आपको एक एक करके क्लियर कर दी हैं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि शॉर्ट टर्म में आपने व्यू पॉइंट बनाया है या फिर आपने लॉन्ग टर्म में व्यू पॉइंट बनाया है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से कोई दिक्कत अभी भी नहीं है, मैंने आपको फिर से बोला है, लेकिन हाँ शॉर्ट टर्म के हिसाब से आपको चीज़ें थोड़ी सी ज़रूर देखनी पड़ेगी। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसे stock के बारे में जो कि यहाँ पे आपको कॉर्पोरेट एक्शन जो है वो दिखाने वाले हैं, यानी कि आपको देखने को मिलेगा बजाज होल्डिंग एंड Investment जो शेयर है, बजाज का एक बेहतरीन शेयर है, करीबन महंगा भी है और ये आपको बेस्ट फाइनेंशियल्स भी दिखाता है, यानी कि in terms of revenue and profit बहुत तगड़ी ग्रोथ है, लेकिन ये कंपनी आपको जो है वो डिविडेंड देने वाली है। और डिविडेंड कितना है, तेरह रुपये पर शेयर का। तीस जून 2023 इसकी एक्स डेट निकल के आती है। एक्स डेट तक अगर आपके डीमैट में इसके शेयर्स होंगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे तेरह रुपये पर शेयर का जो ओवरऑल डिविडेंड है multiplied by number of shares वो मिल जाएगा, आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली क्रेडिट हो जाएगा। तो अब आप मुझे कमेंट में बताइए, क्या आप भी इस पर्टिकुलर कंपनी में निवेश करोगे जस्ट फॉर दी डिविडेंड या फिर नहीं। बाकी मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बोलना चाहूँगा, किसी भी stock में निवेश करने से पहले अपने financial advisor से ज़रूर डिस्कस करें और उसके बाद ही यहाँ पे stock मार्केट में निवेश करें। तो वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।